जय हिंद दोस्तों, मैं कृष्णा कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं creator amit classes में new mantra for success. हम लोग अभी रीजनिंग में चल रहे हैं और अभी इसमें हम जो है बना रहे हैं RANKING&SITTINGARRANGMENT। तो अभी हम लोग उसी को देखेंगे। पिछले तीन वीडियो से हम जो इसको करते आ रहे हैं, तीन क्लासेस में हमने जो कुछ सवाल भी हल किए हैं। तो चलिए इसी दिशा में चलते हैं और देखते हैं आज का पहला सवाल क्या कहता है, जो कि हमारे स्क्रीन पर ये है। पी क्यू आर एस तथा टी एक वृत्तीय मेज के चारों तरफ बैठे हैं। आर पी के दाईं ओर तथा एस के बाईं ओर से दूसरा है। टी पी व एस के बीच में नहीं बैठा है, तो आर के बाएं से दूसरा कौन है? पी क्यू आर एस तथा टी एक वृत्तीय मेज के चारों तरफ बैठे हैं। आर पी के दाईं ओर तथा एस के बाईं ओर से दूसरा है। टी पी व एस के बीच में नहीं बैठा है, आर के बाएं से दूसरा कौन है? तो आइए इन सब सवालों को हल करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो है फिगर ड्रॉ करते हैं। आइए एक जो हम सर्कल बना लेंगे, वृत्त बना लेंगे। ये हो गया। अब सबसे पहला क्या बोल रहा है, आर पी के दाईं ओर तथा एस के बाईं ओर से दूसरा है। मान लिया जाए कि यहाँ पर अगर पी है, ठीक, तो इसका राइट किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, और लेफ्ट किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, है ना। अच्छा, पी, पी के जो है दाईं ओर है, तो पी के दाईं ओर है तो आर यहाँ पर हो जाएगा। और क्या बता रहा है, एस के बाईं ओर से दूसरा है, ठीक, तो एस कहाँ पर हो जाएगा, एक दो, एस यहाँ पर हो जाएगा, तो इसका बाईं से दूसरा यह आर हो जाएगा। अब क्या बता रहा है, टी पी व एस के बीच में नहीं बैठा, यानी टी जो है यहाँ पर नहीं बैठा है, तो टी कहाँ पर बैठा है, टी यहाँ पर बैठा है, तो यहाँ पर कौन आ जाएगा ऑटोमेटिकली, यहाँ पर क्यू आ जाएगा। तो और सवाल क्या कह रहा है कि आर के बाएं से दूसरा कौन है, ठीक है, तो हम आर के बाएं यानी इस साइड चलेंगे, एक पी हो गया, दूसरा क्यू हो गया, है ना। तो आर के बाएं से दूसरा कौन है, क्यू है, है ना। एक बार और समझ लीजिए, आर जो है पी के दाईं ओर है तो पी यहाँ पर लिया तो आर जो है दाईं ओर आ गया इधर, एस के बाईं ओर से दूसरा है, वन टू किया तो यहाँ से टू एस हो गया, यहाँ से ऐसे आएंगे तो ये लेफ्ट हो जाएगा दूसरा, यानी आर का दो जो है राइट जो है वो एस है, है ना, एक राइट हो गया, दो राइट हो गया। टी जो है पी और एस के बीच में नहीं है, एक ये पॉइंट बच रहा था और एक ये पॉइंट बच रहा था, तो टी पी और एस के बीच में नहीं है, तो टी इधर हो गया और क्यू इधर हो गया। तो इस प्रकार से ये आंसर हमारा ये क्वेश्चन जो है ये सॉल्व हो गया। आइए अब जो है इसी प्रकार से हम जो है दूसरा सवाल हल करेंगे और देखते हैं कि वो क्या कहता है। ठीक है, तो दूसरा सवाल जो हमारे स्क्रीन पर ये रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो प्रश्न ये है हमारे सामने, आठ व्यक्ति A B C D E F G व एच नीचे दिए गए चित्रानुसार बैठे हैं तथा वे बाहर की ओर मुंह किए हुए हैं। यदि सभी व्यक्ति घड़ी के घूमने की दिशा में दो स्थान बढ़ते हैं तो एच का मुख किस दिशा में होगा। ठीक है, आठ व्यक्ति हैं A B C D E F G और एच, और ये सभी जो है बैठे हुए हैं टेबल के चारों राउंड टेबल है, इसके चारों ओर बैठे हैं और सबका फेस जो है कहाँ है, बाहर की ओर है। फिर बता रहा है क्या कि यदि सभी व्यक्ति घड़ी के घूमने की दिशा में दो स्थान आगे बढ़ते हैं तो एच का मुंह किधर होगा। देखिए पहले से ये है, यहाँ पर ऐसे बैठा हुआ, ए यहाँ है, बी यहाँ है, सी यहाँ है, डी यहाँ, ई एफ जी और एच है। तो आइए इसका हम फिगर ड्रॉ करते हैं कि दो दो स्थान बढ़ेगा। तो आइए, ये रहा सर्कल हमारा। देखिए तो ए जो है घड़ी कैसे घूमता है, घड़ी क्लॉकवाइज घूमता है, घड़ी इस दिशा में घूमेगी, है ना। ठीक है, तो ए जो है यहाँ पर है तो ए कहाँ आ जाएगा, दो आठ के यहाँ आ जाएगा। उसी प्रकार से बी यहाँ आ जाएगा, सी यहाँ आ जाएगा, डी यहाँ आ जाएगा, ई यहाँ आ जाएगा, एफ यहाँ आ जाएगा, जी यहाँ आ जाएगा और एच यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो ये जो है कौन सी दिशा होती है, तो ये हो जाता है ईस्ट हमारा, ये हो जाता है नॉर्थ। ये हमने जो डायरेक्शन में किया हुआ था तो ये डायरेक्शन क्या हो जाएगा, एन ई हो जाएगा, है ना। तो एच का मुख किस दिशा में होगा, नॉर्थ ईस्ट, यानी कि उत्तर पूर्व में होगा। कोई डाउट हो अगर आपको तो आप जो हमारे comment box में कमेंट कर सकते हैं। इस हम लोग जो है 24 घंटे जो है अवेलेबल हैं, कभी भी आप इस पे कमेंट कर सकते हैं। एक बार और आप देख लीजिए, इस प्रकार से सब बैठे हुए थे, A B C D E F G, दो पोजीशन हो गया, यहाँ से दो पोजीशन आ गए तो ए यहाँ आ गया। उसी प्रकार से एच जो है कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। ये कौन सा डायरेक्शन होता है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, तो ये नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब जो हम जो है नेक्स्ट सवाल देखेंगे कि वो जो है क्या कहता है। ठीक है, तब हम अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो जो है नेक्स्ट सवाल हमारे सामने ये है, छह मित्र M N O P Q तथा आर एक वृत्त में खड़े हैं। एन जो है ओ और पी के बीच में, एम ओ और क्यू के बीच में है, आर और पी एक साथ खड़े हैं, तो एम ओ आर के बीच में कौन खड़ा है। ठीक है, छह मित्र हैं M N O P Q R एक सर्किल में खड़े हैं, एन जो है ओ और पी के बीच में, एम जो है ओ और क्यू के बीच में है, आर और पी एक साथ खड़े हैं, तो एम व आर के बीच में कौन खड़ा है। तो आइए हम सबसे पहले इसको फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। ये सर्कल बना लिए, one two three four five six. ठीक है, एन जो है कहाँ पर है, ओ और पी के बीच में है। चलिए ओ ये मान लिया तो पी यहाँ आ गया, तो एन कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। अब क्या कह रहा है, एम जो है ओ और क्यू के बीच में, तो ओ यहाँ है तो एम जो है यहाँ हो जाएगा और क्यू जो है यहाँ आ जाएगा, और आर और पी एक साथ खड़े हैं तो पी यहाँ है और आर यही होगा, एक ही पोजीशन खाली है। ठीक है, सबसे पहले बताया कि एन जो है ओ और पी के बीच में है। ठीक है, एन यहाँ ले लिया, ओ इधर दे दिया, पी इधर दे दिया। ठीक, एम जो है ओ और क्यू के बीच में है। ठीक, तो एम जो है ओ और क्यू के बीच में एम हो गया। आर और पी एक साथ खड़े हैं, आर और पी, पी है यहाँ, आर है यहाँ, तो पूछ रहा है कि एम और आर के बीच में कौन खड़ा है, एम और आर के बीच में कौन खड़ा है, तो एम और आर के बीच में, एम और आर के बीच में कौन खड़ा है, एम और आर के बीच में क्यू खड़ा है। ठीक है, है ना। देखिए दोस्तों, मैं यही कहूँगा कि इन सब सवालों का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन दिया जाता है हम उसको उसी प्रकार से लेकर आगे चलते हैं, और जिसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दिया रहता है उसको हम सबसे पहले कंसीडर करते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं एक और सवाल कि वो क्या कहता है हमारे लिए। ठीक है दोस्तों, तो हमारे सामने जो है नेक्स्ट सवाल ये है। ये क्या कह रहा है, छह लड़कियां एक वृत्त में केंद्र की ओर मुंह करके खड़ी हैं। सब्बू पप्पू के बाईं ओर है, रेवती सब्बू व निशा के बीच में तथा अरुण पप्पू व कीर्तन के बीच में बैठा है। तो पप्पू के दाईं ओर कौन है? छह लड़कियां एक वृत्त में केंद्र की ओर मुंह करके खड़ी हैं, सब्बू पप्पू के बाईं ओर है, रेवती सब्बू व निशा के बीच में तथा अरुण पप्पू व कीर्तन के बीच में बैठा है। तो पप्पू के दाईं ओर कौन है? तो चलिए, ये तो बहुत ही इजी सवाल है। इसको तो जो भी आप लोग देख रहे होंगे तो वो सवाल देखकर ही जान जाएंगे कि पप्पू के दाईं ओर कौन बैठा हुआ है। तो चलिए सबसे पहले जो हम फिगर ही ड्रॉ कर लेते हैं जिससे एक सारा डाउट क्लियर हो जाए। ये रहे, ओहो, सर्कल बनाते हैं सबसे पहले हम, और इसमें छः हैं। छः लोग कहाँ हैं? छः के छः जो है सर्किल की ओर मुंह करके है। एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक, सबसे पहला क्या है कि सब्बू जो है पप्पू के बाईं ओर है, तो मान लेते हैं पप्पू यहाँ है। ठीक, तो इसका लेफ्ट किधर हो जाएगा, चूंकि सबका फेस इधर है, है ना, सब सेंटर की ओर है, तो इधर लेफ्ट हो जाएगा और राइट किधर हो जाएगा, इधर राइट हो जाएगा। ठीक, तो पप्पू के लेफ्ट में कौन है, सब्बू है। ठीक है, अब क्या बता रहा है, रेवती जो है सब्बू व निशा के बीच में, तो सब्बू यहाँ है तो निशा कहाँ हो जाएगा, यहाँ आ जाएगी, और यहाँ पर कौन आ जाएगा, रेवती। ठीक, और क्या बता रहा है, अरुण जो है पप्पू व कीर्तन के बीच में बैठा हुआ है। पप्पू यहाँ है तो यहाँ पे कौन हो जाएगा, अरुण, है ना, और यहाँ पर कौन आ जाएगा, कीर्तन। देखिए एक बार आप लोग फिगर देख के समझ जाइए। ठीक है, जिस प्रकार से क्वेश्चन ने कहा था उसी प्रकार से हम बनाया, तो उससे जो है सीधा जो है साबित हो रहा है कौन है पप्पू के दाईं ओर, दाईं ओर ये अरुण बैठा हुआ है। अरुण जो है कहाँ है, पप्पू के दाईं ओर है, है ना। ये पहले मैं बोला था, ये देखिए ये सवाल इसीलिए समझ में आ जाना चाहिए था क्योंकि यहाँ पर जो है सब्बू पप्पू के बाईं ओर बता रहा था और अरुण जो है पप्पू और कीर्तन के बीच में बैठा हुआ था। तो अरुण जो है पप्पू के जस्ट बगल में होता है और कीर्तन उसके ऊपर में जाता है। तो यहाँ पर भी सीधा समझ में आ जाता है कि अरुण जो है पप्पू के दाईं ओर है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और फिर जो नेक्स्ट class में हम देखेंगे रैंकिंग पर ही सवाल, सिटिंग अरेंजमेंट के ही सवाल देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।